ऑल राइट, कैसे हो सारे? I believe सारे दोस्त बढ़िया हैं। तो भाई साहब आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक सिंपल JavaScript interview question. Okay, तो एक काम करते हैं, यहाँ पे चलते हैं। मैंने वी एस कोड के अंदर ऑलरेडी वो क्वेश्चन यहाँ पे लिख के रखा है। यहाँ पे लिखा क्या है, मेरे पास एक एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है, हम्म बिल्कुल है, ठीक है, जिसमें एम्प्लॉयज़ का नेम है, डिपार्टमेंट है और फिर यहाँ पे सैलरी है। है क्या? हाँ जी बिल्कुल, हाँ ठीक है, ओके। मुझे करना क्या है, मुझे एक न्यू एरे में उन एम्प्लॉयज़ का नेम शो करना है जिनकी सैलरी सबसे ज़्यादा है। मतलब उन एम्प्लॉयज़ का नेम शो करना है एक नए एरे के अंदर जिनकी सैलरी सबसे ज़्यादा है। ओके, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मुझे लगा कि आपको शेयर करना चाहिए, तो मुझे अच्छा लगा मतलब ये क्वेश्चन, ठीक है। तो मैं इसमें दो तरीके बताऊंगा। इस तरीके से बताऊंगा कि अगर आप बिगिनर हो, चीज़ें सीख रहे हो, आपने इन्वेस्ट कर दिया JavaScript के अंदर, तो अभी आपका लॉजिक बिल्डिंग हुआ नहीं है, मतलब पूरा पूरे तरीके से आपको लॉजिक लगाना अभी भी नहीं आया है, तो आप इस क्वेश्चन को किस तरीके से सोल्व करोगे, ट्राई करना, वो तरीका भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। और अगर आप अभी थोड़े एडवांस आ चुके हो, चीज़ें बहुत जल्दी कर लेते हो, ठीक है, आपको मैप मेथड क्लियर है, रिड्यूस मेथड क्लियर है, आपको फिल्टर मेथड क्लियर है, स्लाइस मेथड क्लियर है, तो आप लोग इस क्वेश्चन को बहुत ही इजीली टैकल कर सकते हो, वो भी एक लाइन के अंदर अंदर। दोनों तरीके देखते हैं। एक काम करते हैं सिंपल, एक मैं फंक्शन क्रिएट करता हूँ। मुझे क्या करना है, मुझे उन एम्प्लॉयज़ का नेम शो करना है जिनकी सैलरी सबसे ज़्यादा है। तो मैं एक ऐसा फंक्शन बनाता हूँ, काम करता हूँ सबसे पहले यहाँ पे एक फंक्शन को कॉल करते हैं, like get max and salary करके एक, एक फंक्शन है, ठीक है। और इसके अंदर मैं इस एम्प्लॉय को पास कर देता हूँ, भाई साहब इस एम्प्लॉय को पास कर देता हूँ, ठीक है। एक मैंने फंक्शन कॉल करा गेट मैक्स सैलरी और यहाँ पर इस एम्प्लॉयज़ को मैंने यहाँ पे पास कर दिया, सही है, नाइस। एक काम करते हैं, लिखते हैं यहाँ पर आके get max salary equals to, और यहाँ पर एक सिंपल सा हम लोग अपना फंक्शन डिफाइन करते हैं और ई एम पी मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ये तो बहुत ही बेसिक सा काम है। और मैं यहाँ पे console dot log E M P type करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है कंसोल पे वो देखते हैं। मुझे एक पूरा एरे मिलना चाहिए और इसके अंदर मुझे सारे objects मिलने चाहिए। चलो तो नोड एंड मेरी फाइल का नाम Q three dot dot sorry dot J S. देख सकते हो मुझे यहाँ पे नेम, डिपार्टमेंट, सैलरी, मतलब पूरा ऑब्जेक्ट एक एरे के अंदर मुझे पूरा ऑब्जेक्ट जितने यहाँ पे हैं वो सारे मिल रहे हैं। और ऑब्वियसली मिलेंगे क्योंकि इसको मैंने फिर यहाँ पे पास कर दिया और उसको मैंने यहाँ पे फिर कंसोल करवा दिया, इतना सा काम करा है। अब एक काम करते हैं दोस्त, सिंपली लिखते हैं ई एम पी। एक काम करते हैं सिंपली फॉर कौन सा लूप चलाएं, कोई भी चला दो, मैं अभी के लिए फॉर ऑफ लूप चलाता हूँ। आइटरेटर में E M P L S type करते हैं और ऑब्जेक्ट कौन सा अपना ऑब्जेक्ट हम लोग मानते हैं इस ई एम पी को, इस ई एम पी को, ठीक है। ओके, एक काम करते हैं, एक काम करते हैं सिंपल एक वेरिएबल बनाते हैं और मैं यहाँ पे हाईएस्ट या फिर हाईएस्ट सैलरी करके एक वेरिएबल लेता हूँ जिसकी वैल्यू अभी के लिए ज़ीरो है, और एक मैं हाईएस्ट, ठीक है, और salary salary E M P employee करके एक सिंपल सा एक वेरिएबल है जिसमें अभी के लिए एक एम्प्टी एरे है और कुछ नहीं है, ठीक है। मैंने कुल मिला के क्या करा, मैंने कुल मिला के एक हाईएस्ट सैलरी करके वेरिएबल बनाया जिसमें अभी के लिए उसकी वैल्यू ज़ीरो है, ओके। और हाईएस्ट सैलरी एम्प्लॉय करके एक और वेरिएबल है जिसमें क्या है, एक एम्प्टी एरे रखा हुआ है और कुछ नहीं है, इसमें कुछ नहीं है अभी के लिए। एक सिंपल सी कंडीशन यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, लिखते हैं इफ़ अगर मैं E M P L S dot salary करूँ, एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करता हूँ E M P L S dot salary, तो मुझे क्या मिलता है, मुझे सैलरी दिखाई देती है, किसकी, सारों की। देखना मैं यहाँ पे अपनी फाइल को रन करता हूँ, देखना आप लोग, ये देखो मुझे सारी की सैलरी दिखाई देती है। अगर मैं यहाँ पे बोलता हूँ सिंपली नेम, तो ऑब्वियसली मुझे नेम ही दिखाई देगा। तो आप यहाँ पे देखो सभी का मुझे नेम दिखाई दे रहा है। ये तो बहुत ही बेसिक सा काम है। तो हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे इफ़ अगर E M P L S dot salary अगर वो बराबर बड़ी है, E M P L S salary मतलब जो एम्प्लॉय की सैलरी है अगर वो बड़ी है बेसिकली अपनी हाईएस्ट सैलरी से, ऑब्वियसली बड़ी है, तो कंडीशन इज़ ट्रू, यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो रही है, ठीक है। हाईएस्ट सैलरी क्या है, जीरो है, और जीरो से ऑब्वियसली ये नंबर आपको यहाँ पे मिल रहा है, ये तो बड़ा ही है, तो ऑब्वियसली कंडीशन ट्रू अभी के लिए। तो अगर ऐसा नहीं हुआ, अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम कुछ और कंडीशन यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, लेकिन अभी के लिए आप इतना समझो, ठीक है। तो मैं क्या बोलूँगा, अगर हाईएस्ट सैलरी से E M P L S salary बड़ी है तो एक काम करो, इस हाईएस्ट सैलरी के अंदर असाइन क्या, इस E M P L S dot salary को, इसको असाइन कर दो, ठीक है, परफेक्ट, बहुत ही सिंपल सा काम। और फिर एक काम और करो, ये जो एरे है ना, ये जो अपना एरे है लाइक हाई सैलरी एम्प्लॉय, इसके अंदर असाइन कर दो जो भी E M P L S dot name है उसको, नेम दिखाना तो नेम को, ठीक है, परफेक्ट, ओके, सही है। अब एक छोटी सी कंडीशन आपको और प्रोवाइड करनी है, अगर E M P L S dot salary अगर वो बराबर है आपकी हाईएस्ट सैलरी के, अगर वो बराबर है आपकी हाईएस्ट सैलरी के, ध्यान से सुनना, जो भी आपकी एम्प्लॉय की सैलरी है अगर वो बराबर है हाईएस्ट सैलरी के, तो क्या करना है, एक काम करते हैं, ये जो एरिया है ना इसके अंदर कुछ डेटा पुश करते हैं। क्या बताता हूँ मैं, यहाँ पे सिंपली इसको लो और इसमें बोल दो पुश, इस तरीके से। इसमें किसको पुश करना है, basically E M P L S के डॉट नेम को, बस इतना सा काम है, इतना सा काम करना है। और फिर आप क्या कर सकते हो, रिटर्न कर सकते हो, रिटर्न कर सकते हो बेसिकली आप इस हाई सैलरी एम्प्लॉय को यहाँ पर, ताकि आप अब इसको यूज़ कर पाओ। चलो यार अब टेस्ट करते हैं इसको। हम क्या करते हैं, इसको सिंपल कंट्रोल एक्स करते हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग बोलता हूँ, इसके अंदर इस तरीके से इसको पेस्ट करता हूँ, ध्यान से देखना, मैंने सेव करा, ठीक है। और अब मैं थोड़ा सा इसको ऊपर लेके चलता हूँ, सब कुछ क्लीन करता हूँ और अपनी फाइल को रन करता हूँ। देखो यहाँ पे मेरे पास क्या आता है, मेरे पास एक एरर आ रही है। ये बोल रहा है कि भाई assignment to constant, okay okay okay, मुझे यहाँ पे आ, मुझे यहाँ पे कांस्टेंट यूज़ नहीं करना चाहिए था क्योंकि वैल्यू चेंज हो रही है फिर वो, तो मुझे यहाँ पे कांस्ट की जगह करना चाहिए था लेट, लेट, ठीक है। अब टेस्ट करते हैं, अब देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। ओके अगेन मुझे हाईएस्ट सैलरी एम्प्लॉय में push A M P L S dot name करा आपने, तो push is not a function, okay push is not a function. और ओके ओके मैं बताता हूँ, एरर है वो यहाँ पे नहीं है, वो एरर बेसिकली मैं आपको बताऊँ ना तो यहाँ पे देखो ये जो हाईएस्ट सैलरी एम्प्लॉय है इसके अंदर E M P S dot name ऐसे नहीं पास करना है क्योंकि हम इसमें आ, कोई वैल्यू डायरेक्टली पास कर रहे हैं, जबकि इसमें एक एरे होना चाहिए था। तो हम क्या करेंगे, इस वाली वैल्यू को एरे के अंदर रैप करके आगे फॉरवर्ड करेंगे। समझ रहे हो बात को? ठीक है, डन। अब एक काम करते हैं, सेव करते हैं और यहाँ पर हम लोग क्लीन करते हैं और एंटरप्राइज करते हैं। लेट्स सी, ऑल राइट, आ चुका है। ये बोल रहा है कि अलाइस है, जैन है और अमित है, इन तीनों की सैलरी सबसे ज़्यादा है। चेक करें एक बार, देखो आओ छोटी लिस्ट है, इसमें चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो अलाइस है उसकी सैलरी सिक्सटी थाउजेंड है। हाँ यार इससे ज़्यादा है, इससे भी ज़्यादा है। फिर जैन की बता रहा है, ठीक है, और फिर अमित के बता रहा है, ठीक है, क्योंकि तीनों के बराबर है इसलिए उसने तीनों का नाम डाल दिया। और फिर यहाँ पे सेम की कमी है। ओके, अब जैसे मान लो कि अमित की सैलरी मैं ज़्यादा करता हूँ, मैंने कर दी सेवेंटी सेवेंटी थाउजेंड। अब एक काम करते हैं, इसको पहले ट्राई करते हैं, क्या अमित आता है? हाँ यार मुझे अमित मिल रहा है, देखो सही है। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते थे, इस वाले प्रोग्राम को इजीली क्रिएट कर सकते थे। बहुत ही सिंपल, बहुत ही स्वीट सा प्रोग्राम, बस नॉर्मल जो लॉजिक होता वही हमने ऐड करा और अपना काम इसमें बन चुका है। अब ये बात करते हैं कि भाई साहब इस वाले कोड को और छोटा करके अगर लिखना चाहें और यही आउटपुट आना चाहिए तो वो कैसे हो सकता है, क्या हो सकता है? हाँ प्रॉपर हो सकता है। कैसे हो सकता है वो बात करते हैं। एक काम करो, सबसे पहले एक काम करो, इसको कमेंट कर दो, ठीक है। कोड मैं आपको दे दूंगा, इसकी टेंशन मत लो। यहाँ पे मैं सिंपल क्या बनाता हूँ, ये जो अपना फंक्शन है लाइक गेट मैक्स सैलरी, इसको मैं यहाँ पे बेसिकली डिफाइन करता हूँ। मैं इसमें क्या बोलता हूँ, सबसे पहले ऐसा है, आप डायरेक्टली ऐसे पास कर सकते हो इसके अंदर कि जो भी आपका ई एम पी है, जो भी आपका ई एम पी है, लाइक ऐसे हम पास कर सकते हैं इसमें ऐसे, ठीक है। जो भी अपना ई एम पी है वो ई एम पी बेसिकली अपने को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, नाइस। उसके बाद में हम बोलेंगे कि जो भी आपका क्या है, जो भी आपका ई एम पी है, ठीक है, उसमें हम सबसे पहले फ़िल्टर मेथड कॉल कर दें। चलो फ़िल्टर मेथड कॉल कर देते हैं। ओके, और हम क्या करेंगे, इसके अंदर आके लिखेंगे ई, जो भी अपने को इंडेक्स मिलेगा, जो भी अपने को डेटा मिलेगा वो इस ई के अंदर मिलेगा। तो हम यहाँ पे बोलेंगे कि इसमें सबसे पहले सैलरी को निकाल लो, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ई डॉट सैलरी को निकाल लो, ठीक है। फिर चेक करो क्या जो सैलरी आपको मिली है, क्या जो सैलरी मिली है वो बराबर है basically math, math dot dot max से, ठीक है। और इसमें अपने को एक वैल्यू डालनी है, लाइक स्प्रेडिंग कर रहा हूँ मैं ई, ठीक है। और इसके अंदर एक मैं मैप फंक्शन कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं बोलता हूँ E, E dot again salary, ठीक है, E dot again salary, perfect perfect. ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए भाई फिल्टर मेथड क्या करता है और जो आपका मैप मेथड है वो क्या करता है, किस तरीके से हम इसमें डेटा निकालते हैं। बहुत ही सिंपल है यार, ये मैंने वीडियो बनाए हैं इन पे, देखना, चेकआउट करना, ठीक है, ओके। और इसके बाद में हम यहाँ पे बोल सकते हैं डॉट मैप, आगे आके हम उसका नाम शो कर सकते हैं, लाइक ई के अंदर चलो और ई डॉट नेम आप लोग यहाँ पे प्रिंट करो, ओके। बहुत ही सिंपल सा कोड, बहुत ही सिंपल सा कोड। चाहो तो आप इसको एक लाइन में भी कर सकते थे। पहले इसका आउटपुट देखते हैं, क्या मुझे अभी भी अमित मिल रहा है, क्योंकि सैलरी सबसे ज़्यादा अमित की ही है। चलो यार क्लीन करते हैं। आओ आओ, अनडिफाइंड, मुझे अनडिफाइंड मिला, मुझे अनडिफाइंड मिला, मुझे अनडिफाइंड क्यों मिला? E M P dot filter E dot salary, अगर वो मैथ डॉट मैक्स है तो E M P dot map E और फिर ई डॉट सैलरी, और फिर मैंने मैप करा E dot name, okay. But मुझे अनडिफाइंड तो नहीं मिलना चाहिए था, अनडिफाइंड मुझे मिला क्यों, मुझे समझ में नहीं आया कि मैंने एक छोटी सी गड़बड़ी कर रखी है भाई साहब। और वो गड़बड़ी पता है क्या है, मैं इसको ऐसे नहीं करूँगा, मैं इसको इस तरीके से जो करली ब्रैकेट्स हैं इनको हटाऊंगा, ठीक है, इनको भी हटाते हैं। अब एक बार टेस्ट करते हैं इसको। अमित, बढ़िया आ चुका है, ये देखो, नाइस। तो ये थोड़ा सा बड़ा कोड है, इतना आपको लिखना पड़ेगा। अगर आप अपना एक ही लाइन में करना चाहते हो, जैसे मैं इसको एक लाइन में कर सकता हूँ, इसको हटा सकता हूँ, फिर इसको भी हटा सकता हूँ, फिर इसको मैं इस तरीके से आगे लेके चल, चला जा सकता हूँ, ठीक है। और फिर मैं इसको इस तरीके से कर सकता हूँ, फिर मैं क्या कर सकता हूँ, फिर मैं इस तरीके से कर सकता हूँ, ठीक है। समझ रहे हो बात को? ये देखो कितना एक लाइन में है, बेसिकली एक लाइन मान सकते हो इसको। तो इस तरीके से भी अपना यहाँ पे प्रॉपरली काम हो सकता है इसके अंदर। अब इसको देखें ना तो काम करेगा ये बिल्कुल। आप यहाँ पे देखो अमित आ रहा है, ठीक है। जैसे मुझे सेम की सैलरी मैंने सबसे ज़्यादा कर दी, मैंने यहाँ पे टू और टू और ऐड कर दिया, तो इसमें क्या होगा, अब मुझे सेम देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखो सेम देखने को मिल रहा है, नाइस, बढ़िया। तो कुछ इस तरीके से हम लोग थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज़ करके कुछ बेसिक सी प्रोग्रामिंग के कंसेप्ट हम लोग रीड करके आराम से ऐसी चीज़ें हम लोग सोल्व कर सकते हैं। कोई रॉकेट साइंस वाली बात है ही नहीं, ठीक है। ऑलराइट, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.